To get the latest update of our videos, please click the subscribe button and hit the bell icon.
Hello everyone, NCERT Daily में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Class 6 science के chapter number 1 food where does it come from topic पर। तो दोस्तों, food food का मतलब होता है आहार। आहार होता क्या है? ये एक बेसिक नीड होती है ह्यूमन बॉडी की। जब तक हमें आहार मिलता रहेगा तब तक हमें न्यूट्रिएंट्स मिलते रहेंगे, और जब न्यूट्रिएंट्स मिलते रहेंगे तो हमारे शरीर को ताकत मिलती रहेगी। बिना आहार के हमारे शरीर में ताकत जनरेट नहीं हो पाती है। हम वैरायटी ऑफ food खाना पसंद करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें चावल खाना पसंद होता है सिर्फ, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें रोटी खानी पसंद होती है, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें रोटी पसंद नहीं होती पर पराठे पसंद होते हैं। अब पराठों में भी कई सारी वैरायटी होती है। तो बेसिक अगर हम देखें तो हमें वैरायटी ऑफ food खाना ज़्यादा पसंद होता है। कुछ स्नैक्स खाना पसंद करते हैं और कुछ जो होते हैं जंक food खाना भी पसंद करते हैं। हम जो होते हैं यानी हम ह्यूमन जो होते हैं, हम ह्यूमन को अलग-अलग समय पे अलग-अलग खाना खाना पसंद होता है। एक एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो आप जब कभी भी अपने फ्रेंड्स के साथ लंच करने बैठते हैं स्कूल में तो आप देखते होंगे कि हर फ्रेंड के टिफ़िन में एक अलग-अलग वैरायटी होती है। वैसे देखा जाए, मैं अगर अपने स्कूल टाइम की बात करूं तो मुझे अपने टिफ़िन खाने से ज़्यादा इंटरेस्ट मेरे फ्रेंड का टिफ़िन खाने में होता था। तो वैसे ही हर बच्चों के साथ ये चीज़ होती है, ठीक है। तो we take different kind of food at different time. तो हम बात कर रहे थे कि हम अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरीके का खाना खाते हैं। अब जैसे कि हम ब्रेकफास्ट लेते हैं तो ब्रेकफास्ट यानी होता है सुबह का नाश्ता। ब्रेकफास्ट यानी क्या होता है? सुबह का नाश्ता। हम सुबह के नाश्ते में एकदम हैवी खाना नहीं खाते, हम वो खाते हैं जो कि थोड़ा लाइट हो, है ना, पर उससे हमारा पेट भर जाए ताकि हमें दोपहर तक भूख ना लगे। अब दोपहर को हम क्या करते हैं तो हम लंच लेते हैं। तो लंच क्या होता है? दोपहर का खाना होता है। यहाँ पे हम थोड़ा सा हैवी खाना लेते हैं, यानी एक प्रॉपर मील लेते हैं जिसमें रोटी, सब्जी और दाल, चावल, कर्ड, सैलेड, जो भी यानी जिस भी तरीके से जो भी food आइटम हमारे पास अवेलेबल है उस तरीके से। और रात का फिर होता है डिनर। इस बीच में अगर मैं आपको बताऊं तो एक नई टर्मिनोलॉजी इंट्रोड्यूस हुई है आज की जनरेशन में, जिस जो कि ब्रेकफास्ट और लंच के बीच की होती है, जिसे हम ब्रंच कहते हैं, जिसे हम ब्रंच कहते हैं। वैसे ही हाँ, एक हमारा स्नैक टाइम भी होता है जो हम लंच से डिनर के बीच में लेते हैं, यानी शाम को लेते हैं। अब इसमें कई सारे लोग जो होते हैं अलग-अलग टाइप का, कोई खारा खाना पसंद करता है या कोई मीन्स कह सकते हैं कि जंक Food खाना पसंद करता है, है ना, इवनिंग टाइम पे। तो ऐसे कई सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट काइंड ऑफ फूड्स खाना लोगों को पसंद होता है, जैसे कि ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर। अब हम अगर आगे बढ़ें तो देखिए बहुत सारी food variety हमारे सराउंडिंग में अवेलेबल होती है, है ना। हमें पता है कि बहुत सारी food variety हमारे different kind of food variety हमारे सराउंडिंग में अवेलेबल होती है और हम जो है अलग-अलग समय पे ये food वैरायटीज़ को खाना पसंद करते हैं। अब ये ऐसा नहीं होता है कि भाई हमने ब्रेकफास्ट में भी रोटी सब्जी खाई, फिर सेम रोटी सब्जी हमने लंच में भी खाई और उसके बाद फिर सेम रोटी सब्जी हमने शाम को भी खाई, सेम रोटी सब्जी हमने रात को भी खाई। तो ऐसा कभी होता ही नहीं है। कभी कभार एक्सेप्शनल केस में अगर हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज़ ये चीज़ कोई भी पसंद नहीं करता। वैसे देखा जाए तो बहुत सारे वेरिएशन हमें खाना मीन्स हमारे आहार में देखने के लिए मिलेंगे। और पर्टिकुलर अगर रीजन के बारे में बात की जाए तो इंडिया के हर एक रीजन का कोई एक मेजर Food होता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बोला जाए तो जैसे अगर हम वेस्ट बंगाल पर जाए तो क्योंकि वो एक कोस्टल एरिया है, वहाँ समुद्र मीन्स समुद्र ज़्यादातर एरिया जो है वो समुद्र से घिरा हुआ है, इसलिए वहाँ पे सी Food ज़्यादा खाया जाता है। और अगर मैं नेक्स्ट एग्जांपल लूँ तो जैसे केरल, केरल भी एक कोस्टल एरिया है, वहाँ पे का जो मेजर नॉनवेज Food जो होता है, जो लोग खाना पसंद करते हैं, that is fish. इसके अलावा वहाँ जो कल्टीवेशन होता है राइस का ज़्यादा होता है और इसीलिए वहाँ पे लोग राइस खाना भी ज़्यादा पसंद करते हैं एज़ कंपेयर टू चपाती। ठीक है, तो ये जो वेरिएशन है, अब इनके डिफरेंट टेस्ट भी होते हैं। तो ये जो वेरिएशन हमें देखने मिलता है, इनके डिफरेंट टेस्ट भी होते हैं। जैसे लाइक इन महाराष्ट्र, अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो थोड़े से स्पाइसी टाइप का खाना ज़्यादा पसंद करते हैं लोग। वेस्ट बंगाल में थोड़ा सा नॉट एग्जैक्टली वेरी स्पाइसी, पर थोड़ा सा उन लोग अपने खाने पे शक्कर का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। अगर आप साउथ इंडिया में चले जाइए तो वहाँ पे इमली के पानी का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होता है। तो बेसिकली ये जो वेरिएशन है जो कि टेस्ट में को डिफ़र करता है, एक मीन्स रीजन टू रीजन और पर्टिकुलर Food आइटम के टेस्ट को डिफ़र करता है, ये होता क्यों है? ये ingredients की वजह से होता है, है ना। ingredients का मतलब क्या होता है? सामग्री, यानी कि खाना बनाते वक्त जो जिस भी तरीके का सामग्री हम यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखा जाए तो लाइक जो वेजिटेबल करी अगर आपने बनाई, यानी कोई भी सब्जी बनाई, तो सब्ज़ी बनाने में क्या ingredients यूज़ होते हैं? ऑयल यूज़ होता है भाई, स्पाइसेस यूज़ होते हैं, वेजिटेबल यूज़ होता है, वाटर यूज़ किया जाता है, है ना। तो इस तरीके से तो ये जितनी भी सामग्री इस्तेमाल की जाती है किसी भी पर्टिकुलर Food आइटम को तैयार करने के लिए, उन्हें ingredients कहते हैं। आगे बढ़ते हैं तो अब एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, एक सिंपल सा एग्जाम्पल है राइस का। अगर हम एक बॉइल्ड राइस की बात करें या स्टीम्ड राइस की बात करें तो उसमें ingredients क्या-क्या होंगे? तो उसमें इंग्रेडिएंट होंगे, सबसे पहले तो रॉ राइस होगा और दूसरा होगा वाटर। क्या किया जाता है कि जो राइस होता है, राइस को धोने के बाद उसमें वाटर ऐड करके कई जन उसमें क्या करते हैं, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करते हैं, अदरवाइज़ राइस और वाटर को ऐड करके उसे बॉईल किया जाता है और आपका राइस रेडी हो जाता है। उसकी स्टीम से आपका राइस पक जाता है और राइस रेडी हो जाता है। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं लूँ तो दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ वेजिटेबल करी का। आप किसी भी वेजिटेबल करी के ingredients के बारे में अगर बात करते हैं तो सबसे पहले तो उसमें भाई वेजिटेबल करी है तो वेजिटेबल ज़रूरी होता है। सेकेंडली उसमें सॉल्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। थर्ड स्पाइसेस हम उसमें यूज़ करते हैं। इसके अलावा एडिबल ऑयल भी यूज़ किया जाता है। और वाटर जो होता है ऑप्शनल होता है, कोई वाटर यूज़ करता है, कोई वाटर यूज़ नहीं करता है। तो बेसिकली मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ कि जो food आइटम्स होते हैं अगर उनका क्लासिफिकेशन किया जाए तो कुछ food आइटम ऐसे होते हैं जो कि वन और टू ingredients वाले होते हैं और कुछ food आइटम जो होते हैं जो कि मल्टीपल ingredients वाले होते हैं। ठीक है, तो यही होती है food variety. अब हम बात करते हैं food मटेरियल एंड सोर्सेज के बारे में। तो जो food मटेरियल होता है यानी जो खाना जो होता है और उसके सोर्सेज कहाँ से पाए जाते हैं, तो देखिए बहुत सिंपल सी चीज़ है कि food मटेरियल जो होते हैं वो हमें दो तरीके से मिलते हैं, या तो वो हमें प्लांट से मिलते हैं या तो वो हमें एनिमल से मिलते हैं। या तो वो हमें किससे मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं, या तो वो हमें एनिमल से मिलते हैं। इसी बेसिस पे इसीलिए खाने को दो तरीके मीन्स दो वैरायटी में बांटा गया है, एक वेज होता है, एक नॉन वेज होता है। ठीक है, तो जो वेज आइटम्स होते हैं वो हमें प्लांट से मिलते हैं, जो नॉन वेज आइटम्स होते हैं वो हमें एनिमल से मिलते हैं। अब प्लांट से हमें क्या-क्या मिलता है, तो एग्जांपल के तौर पे आप देख लो कि प्लांट से हमें फ्रूट्स मिलते हैं खाने के लिए, पल्सेस मिलते हैं खाने के लिए, सीरियल्स मिलते हैं खाने के लिए, वेजिटेबल्स मिलते हैं खाने के लिए। इसी के साथ साथ हम एनिमल की अगर बात करें तो एनिमल से हमें मीट मिलता है, चिकन मिलता है, एग मिलता है, मिल्क मिलता है, फिश मिलता है। ठीक है, तो ये जो मेजर सोर्सेज होते हैं हमारे food के, है ना, food के जो मेजर सोर्सेज होते हैं वो होते हैं प्लांट और एनिमल। और उससे हमें food मटेरियल क्या-क्या प्रोवाइड होता है, तो प्लांट से हमें फ्रूट, पल्स, सीरियल, वेजिटेबल और एनिमल से हमें मीट, चिकन, एग, फिश या मिल्क। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब हम एक एक्टिविटी करेंगे इस पर्टिकुलर food आइटम या इंग्रेडिएंट को, टॉपिक को समझने के लिए हम एक एक्टिविटी करेंगे। तो आप देख रहे हैं, अगर आपके पास बुक होगी या आप बुक से देख सकते हैं कि ये जो एक्टिविटी है आपके बुक में दी हुई है। तो एक कॉलम दिया हुआ है जो कि food आइटम का है, दूसरा कॉलम दिया हुआ है उस food आइटम में यूज़ होने वाले ingredients का, और थर्ड दिया हुआ है कि वो ingredients हमें कहाँ से अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहला जो आइटम दिया हुआ है वो है इडली। इडली सबको पसंद होगी, देखा भी होगा। तो इडली जो है उसे बनाया कैसे जाता है, तो उसमें इंग्रेडिएंट जो यूज़ होते हैं वो होते हैं राइस, उड़द दाल, सॉल्ट और वाटर।
अब देखिए राइस जो है वो तो हमें प्लांट से मिल जाता है, जो सोर्स है राइस का वो तो हमें कहाँ से मिलता है, प्लांट से मिलता है। सेम उड़द दाल जो होता है, उड़द दाल भी हमें प्लांट से अवेलेबल हो जाता है। अब सॉल्ट प्लांट या एनिमल? नो, सॉल्ट जो होता है वो हमें सी से अवेलेबल होता है। सी वाटर सॉल्टी होता है ना, उसकी सैलिनिटी होती है, तो बेसिकली सॉल्ट जो होता है वो हमें कहाँ से मिलता है, सी से मिलता है। और वाटर जो है ये एक नेचुरल रिसोर्स है, तो ये हमें नेचर से अवेलेबल होता है। अब हम आते हैं चिकन करी में। हाँ, मुंह पे पानी आ गया होगा शायद आप लोगों के, लेकिन चिकन करी की अगर हम बात करें तो चिकन करी में जो मेन ingredients होते हैं वो होते हैं चिकन, स्पाइसेस, ऑयल या घी, है ना, या वाटर। तो चिकन ये खुद एक एनिमल है, स्पाइसेस जो है वो हमें प्लांट से अवेलेबल हो जाते हैं, है ना। हमने हमारे कुछ Geography के चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है, कि केरल जो है पर्टिकुलर केरल, केरल रीजन जो है वो केरल रीजन स्पाइसेस के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। वहाँ पे स्पाइसेस काफ़ी भारी मात्रा में मिलते हैं और इसीलिए वो जो रीजन है वो हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो मर्चेंट्स का मेजर अट्रैक्शन रहा है, ठीक है। और ऑयल या घी, तो ऑयल की बात करें तो वो हमें प्लांट से मिलता है, घी की बात करें तो भाई ये एक मिल्क प्रोडक्ट है जो कि हमें मिल्क से मिलता है, और मिल्क हमें कहाँ से मिलता है, एनिमल से मिलता है, ठीक है। वाटर सेम, वाटर फिर से एक नेचुरल रिसोर्स है, इसलिए वो नेचर से मिलता है। अब हम बात करते हैं खीर की, ठीक है। तो खीर में क्या क्या इस्तेमाल होता है, तो खीर में मिल्क इस्तेमाल होता है, राइस इस्तेमाल होता है, शुगर इस्तेमाल होता है। मिल्क हमें एनिमल से मिल जाता है, राइस हमें प्लांट से मिल जाता है, और शुगर जो है वो हमें प्लांट से मिलता है। एग्जैक्टली वो हमें कहाँ से मिलता है, प्लांट से मिलता है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि शुगर जो है वो शुगर केन से बनता है, और शुगर केन क्या है, वो एक प्लांट है, है ना। शुगर केन जो है वो एक क्या है, प्लांट है, ठीक है। तो बेसिकली इस एक्टिविटी को करने का पर्पस क्या था, तो इस एक्टिविटी से हमें ये कंक्लूजन मिलता है कि प्लांट जो है वो एक सोर्स है food इंग्रेडिएंट, जैसे कि आपका ग्रेन हो गया या सीरियल्स हो गए या वेजिटेबल हो गए या फ्रूट्स हो गए या स्पाइसेस हो गए, इनका एक मेजर सोर्स जो है यानी इम्पोर्टेंट सोर्स जो है वो एकमात्र प्लांट है। और वैसे ही मिल्क हो गया या मिल्क प्रोडक्ट्स हो गए या मीट हो गया या एग हो गया, ये जो भी है, है ना, इसका जो ये जो मटेरियल है या ingredients है, इसका जो मेजर सोर्स है या मेन सोर्स है वो क्या है, एनिमल है। अब हम आगे आते हैं और बात करते हैं भाई कि plant part and animal as food, है ना। तो प्लांट के पार्ट, ऐसे कौन से प्लांट के पार्ट हैं जो कि food के तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं, या ऐसे कौन से एनिमल के प्रोडक्ट्स हैं जो कि food के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो there are many part of plants. अगर देखा जाए तो प्लांट के बहुत सारे ऐसे पार्ट हैं जो कि हम food के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। कई बार जो होता है हम क्या करते हैं कि प्लांट की पत्तियां जो होती है वो हम एज ए वेजिटेबल यूज़ करते हैं। जैसे आपके घर में जो साग खाते हैं, पालक की भाजी कह दो या मेथी भाजी कह लो, है ना, या लाल भाजी कह दो, ये प्लांट की पत्तियां ही तो है, इसे हम वेजिटेबल के तौर पे यूज़ करते हैं, पकाते हैं और खाते हैं। वैसे ही प्लांट के फ्रूट्स जो होते हैं वो भी हम खाते हैं, सेब, केला, अंगूर, अनार, है ना, बहुत सारे जो फ्रूट्स हैं ये भी हम खाते हैं एज ए food, ठीक है। इसके अलावा कई बार तो हम रूट, स्टेम और उसके फ्लावर तक खाते हैं। अब रूट में अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो रूट में जो एग्जांपल होता है वो होता है आपका गाजर होता है, ये भी एक रूट है, है ना, मूली होती है, ये भी एक रूट है। इसके अलावा आप सूरन, सूरन भी एक रूट है। इसके अलावा जो शकरकंद होता है आपका स्वीट पोटैटो, ये भी एक रूट है। तो इसे हम एज ए food यूज़ करते हैं ना। तो प्लांट के लगभग सभी पार्ट जो है हम एज अ वेजिटेबल या एज ए food प्रोडक्ट यानी food के थ्रू खाते हैं। और अगर आगे देखा जाए तो कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें एक से ज़्यादा ईटेबल पार्ट होते हैं, यानी कि एडिबल पार्ट होते हैं। ईटेबल पार्ट का मतलब क्या है कि एक से ज़्यादा ऐसे पार्ट होते हैं जिन्हें अपन हमारे खाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा एग्जाम्पल है मस्टर्ड प्लांट, सरसों का जो पौधा होता है वो। अब अगर हम सरसों की बात करें तो देखो क्या होता है कि सरसों के फ्रूट से आप क्या कर सकते हो, तेल निकाल सकते हो, ठीक है। सरसों के फ्रूट से आप तेल निकाल सकते हो, जो सरसों का तेल होता है, मस्टर्ड ऑयल, है ना। इसके अलावा उसके लीव्स जो है उसे हम एज ए वेजिटेबल यानी सरसों का साग बोलते हैं ना, जो पंजाब की मेजर डिश है, है ना, मक्के की रोटी और सरसों का साग। तो सरसों के साग को भी आप एज ए वेजिटेबल यूज़ कर सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे कि एनिमल प्रोडक्ट खाने के तौर पे कौन से एनिमल प्रोडक्ट को हम यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले बेहतरीन एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि भाई एनिमल के बनाए हुए प्रोडक्ट को हम खाने के तौर पे कैसे इस्तेमाल करते हैं। आप सब जानते हैं कि शहद होता है, हनी को हम शहद कहते हैं। आप बता सकते हैं कि ये शहद आता कहाँ से है? ये शहद आता कहाँ से है? तो जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, ये शहद मिलता है हमें मधुमक्खी के छत्ते से। कहाँ से? मधुमक्खी के छत्ते से। अब क्या होता है कि ये जो मधुमक्खी होती है ये फूलों से नेक्टर कलेक्ट करती है। नेक्टर एक तरीके का ऐसा रस होता है फूलों का जो कि मधुमक्खी अपने पास कलेक्ट करके रखती है और कुछ प्रोसेस करने के बाद वो उसे हनी में कन्वर्ट कर देती है और उसे वो कहाँ रखती है? अपनी हाइव्स में, यानी अपने छत्ते में रखती है। और हम क्या करते हैं, हम बाद में मधुमक्खी के उस छत्ते से उस हनी को, उस हाइव से उस हनी को एज ए food कलेक्ट कर लेते हैं, है ना। हम उस हनी को, प्योर हनी को क्या करते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं अपने पास। तो देखिए ये है हुआ ना आपका जो हनी है वो हुआ ना एनिमल प्रोडक्ट।
जी, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये जो फाइनल जो हनी है आपका, है ना, ये कुछ इस तरीके का दिखता है आपकी स्क्रीन में जो दिख रहा है, ये कुछ इस तरीके का आइटम दिखता है आपका फाइनल हनी का। और मधुमक्खी के छत्ते में ये कुछ अंदर इस तरीके से होता है और बाद में फाइनल प्रोडक्ट इस तरीके से निकलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि भाई हमने तो बात की अभी तक इंसानों के खाने के बारे में, अब मैं आपसे बात करूंगा कि भाई एनिमल, क्योंकि खाना जो होता है वो हर एक लिविंग थिंग के या लिविंग ऑर्गेनिज्म के काम मीन्स सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है उसकी लाइफ का, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो चाहे वो प्लांट हो, क्योंकि प्लांट को भी खाना लगता है जीने के लिए, ह्यूमन बीइंग को भी जीने के लिए खाना लगता है, तो एनिमल को भी जीने के लिए खाने की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो अब एनिमल क्या खाते हैं, तो देखिए एनिमल जो है on the basis what they eat, animal की जो कैटेगरी डिवाइड की गई है वो उनके खाने के तौर पे अगर देखे जाए, अगर उनके खाने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखे जाए तो तीन कैटेगरी उनकी डिवाइड की गई है। पहली तो है वो उनकी ग्रास एंड प्लांट खाने वाले एनिमल होते हैं, ऐसे एनिमल होते हैं जो कि घास फूस खाते हैं या पेड़ पौधे खाते हैं। ठीक है, जैसे कि आपकी बकरी ले लो, गाय ले लो, ये सब क्या खाते हैं, घास फूस खाते हैं। कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो कि दूसरे एनिमल को खाते हैं, यानी जिनका जो दूसरे एनिमल होते हैं वो उनका खाना होते हैं। और कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो कि ये दोनों खाते हैं, ज़रूरत पड़ने पे वो घास फूस भी खा सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पे वो दूसरे एनिमल को भी खा सकते हैं। अब देखिए जो घास फूस खाते हैं ऐसे एनिमल को हम क्या कहते हैं, herbivorous एनिमल कहते हैं। क्या कहते हैं, herbivorous एनिमल कहते हैं। जो दूसरे अपने खाने के लिए दूसरे एनिमल पर डिपेंड होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, carnivorous एनिमल कहते हैं। जो घास फूस खाते हैं, जो अपने खाने के लिए घास फूस या पेड़ पौधों पर डिपेंड होते हैं उन्हें हम herbivorous कहते हैं। जो अपने खाने के लिए दूसरे एनिमल पर डिपेंड होते हैं उन्हें हम carnivorous कहते हैं। और ऐसे एनिमल जो अपने खाने के लिए कभी घास फूस तो कभी दूसरे एनिमल, इन दोनों पे डिपेंड होते हैं, उन्हें हम omnivorous एनिमल कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं, omnivorous एनिमल कहते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है या इसका जो भी सेक्शन आपको पसंद आया है, आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं या मुझे बता सकते हैं, मुझे बहुत खुशी होगी। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और इसी तरीके से कुछ नए इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ मैं आपके पास सामने हमेशा आता रहूँगा। धन्यवाद।